वेलकम एवरीवन, मैं हूं प्रतीक्षा। गाइस, आज जो मैं एपिसोड एक्सप्लेन करने वाली हूं ये Lucifer Season 2 का एपिसोड नंबर थर्ड है, जहां पे हमने इससे पहले वाले एपिसोड में देखा था कि लूसीफर ने अभी तक अपने मॉम को कोई पनिशमेंट नहीं दिया था। इस कारण लूसीफर की मॉम अभी भी अर्थ पे ही है। तो अब हम सभी लोगों को ये देखना है कि लूसीफर आखिर अपनी मॉम को क्या पनिशमेंट देता है। एपिसोड की स्टार्टिंग में हम लोग देखते हैं कि जहाँ डेविल अपना कोई प्राइवेट मोमेंट शेयर कर रहा था, वहीं पे अब लूसीफर की मॉम भी आ चुकी थी, जो कि लूसीफर को बताती है कि मैं इंसानों के शरीर में अभी तक कंफर्टेबल नहीं हो पाई हूँ और ऊपर से तुम भी डेविल होने के बावजूद इंसानों की नौकरी कर रहे हो। तो लूसीफर वहाँ कहता है कि मैं कोई नौकरी नहीं कर रहा हूँ, बल्कि मुझे जो काम पसंद है मैं वही कर रहा हूँ, यानी कि लोगों को पनिशमेंट देना, और हो सके तो आप भी कहीं पे बिजी रहे कुछ दूसरी चीजें करने में, ना कि मेरी लाइफ में इंटरफेयर करके। यहाँ पे डैन ट्रिक्सी से बातें कर रहा था और इसके बाद में हम देखते हैं कि क्लोई और डैन का किसी ट्रिप पे जाने का प्लान था, लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं हो पाता है। एपिसोड की स्टार्टिंग में हमने देखा था कि एक इंसान खुद के बुरे कामों के लिए माफी मांग रहा था और उसके बाद में वो खुद को जला लेता है। इसके बाद हमें यही सीन दिखाया जाता है, यानी कि पूरा जला हुआ इंसान। इस क्राइम सीन पे पहुंच चुके थे सभी लोग, जहां पे लूसीफर उस जली हुई बॉडी को देख के कहता है कि ये तो मैंने हेल में सबसे बुरे लोगों के लिए सजा सोच रखी थी, लेकिन ऐसा आखिर किसी ने क्यों किया होगा। क्लोई जब एला से पूछती है कि आखिर इसकी मौत कैसे हुई, तो एला बताती है कि ये काफी ज्यादा जला हुआ है, यानी कि इसके आसपास काफी ज्यादा ऑयल था और सबसे इम्पोर्टेंट चीज कि जिसने भी इसे मारा है उसने सबसे ज्यादा ऑयल इसके प्राइवेट पार्ट पे रखा था। यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन करने से लूसीफर और क्लोई को पता चलता है कि इस चीज का एक वीडियो बनाया गया था और ये वीडियो किसी वोबल नाम के ऐप पे अपलोड किया गया था। ये एक ऐसा ऐप है जहाँ पे कोई भी इंसान किसी भी तरीके का वीडियो अपलोड कर सकता है। इसी कारण अब ये लोग इन्वेस्टिगेशन करने के लिए वोबल के ऑफिस पहुंच चुके थे, जहाँ पे ये लोग वोबल के डायरेक्टर से मिलते हैं जिसका नाम था लाइला। लूसीफर और क्लोई कहते हैं कि आखिर जिसकी मौत हुई है वो तुम्हारी ही कंपनी में काम करता था और इसका नाम निकोल है। लाइला जब ये बात सुनती है तो वो रोती रोती बोलती है कि निकोल के साथ में ऐसे कैसे हो सकता है, और लूसीफर का शक था कि शायद इसी लड़के ने निकोल को मारा है। तो लाइला बताती है कि मैं और निकोल आज से काफी समय पहले डेट कर रहे थे और निकोल ने मेरी कुछ पिक्चर्स सोशल मीडिया पे अपलोड कर दी थी। अब मैं किसी जगह की बॉस हूँ और वो एम्प्लॉय है, तो वो ऐसी चीज तो बिल्कुल नहीं कर सकता है ना। तब लूसीफर कहता है कि इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि तुम उसे जला के मार दोगी। तो लाइला कहती है कि एक मिनट, क्या तुमने कहा कि जला के मार दोगी? और इसी के बाद में लाइला वहाँ पे अपनी कंपनी के एचआर मैनेजर को बुलाती है जिसका नाम था रे। वो रे को कहती है कि वो वाला वीडियो दिखाओ जो कि हम लोगों ने कैंपेनिंग पे शूट किया था। रे एक वीडियो दिखाता है जिसमें निकोल ने एक टॉम नाम के आदमी के साथ में प्रैंक किया था और अब क्लोई समझ जाती है कि शायद टॉम ने बदला लेने के कारण ही निकोल को जला दिया।
जब टॉम से पूछा जाता है कि निकोल को तुमने क्यों जलाया, तो टॉम कहता है कि उस आदमी के साथ में तो यही होना चाहिए था। लूसीफर जब यहाँ पे टॉम से पूछता है कि क्या तुमने ही निकोल को मारा है, तो टॉम यहाँ पे एक ही बार में एक्सेप्ट कर लेता है और बोलता है कि हाँ, निकोल को मैंने ही मारा है। क्लोई को ये बात बिल्कुल भी हजम नहीं होती है कि ये केस इतनी जल्दी सॉल्व कैसे हो गया। लूसीफर देखता है कि पुलिस स्टेशन में उसकी मॉम यानी कि शार्लेट सभी लोगों से बातें कर रही थी। क्लोई बताती है कि शार्लेट लॉयर से पहले एक पुलिस वाली थी, इसी कारण यहाँ पे सभी लोग उसे जानते हैं। लूसीफर शार्लेट के पास में आके कहता है कि मॉम आप यहाँ पे क्यों आई हैं, तो शार्लेट कहती है कि तुमने ही तो बोला कि अपना ध्यान किसी दूसरी चीजों में लगाओ, और मैं भी आखिर देखना चाहती थी कि मेरा बेटा इंसानों के बीच में कर क्या रहा है। लूसीफर शार्लेट को लेके जाता है और लिफ्ट में से उसे भेज देता है और बोलता है कि आप घर जाइए। क्लोई ये सीन देख के बोलती है कि मुझे नहीं पता था लूसीफर कि शार्लेट और तुम दोनों इतने क्लोज हो। तो लूसीफर कहता है कि जैसा तुम सोच रही हो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसी टाइम डैन आता है और क्लोई को कहता है कि तुम्हें ये वीडियो देखना चाहिए। इन लोगों के पास एक ऐसा वीडियो था जिसके अंदर एक आदमी फिर से कन्फेस कर रहा था कि मैंने बहुत बड़ी गलती की है और मुझे इन चीजों की सजा मिलनी चाहिए। ये सभी लोग क्राइम सीन पे पहुंच चुके थे, जहां पे ये लोग एक डेड बॉडी देखते हैं जिसकी बहुत बुरी हालत हो रखी थी, उसके हाथ पैर बंद रखे थे और मुंह के अंदर बॉल फंस रखी थी। क्लोई ये सीन देख के बताती है कि ऐसा मर्डर टॉम ने तो नहीं किया होगा क्योंकि टॉम तो कस्टडी के अंदर है और अब हमें जिसे ढूंढना है वो एक सीरियल किलर है। एला इस बॉडी को देख के बताती है कि इसकी मौत गला दबाने से हुई है और इसके साथ में इसकी सारी हड्डियां भी टूटी हुई है। वो जब गले का बेल्ट हटाती है तो देखती है कि इसकी पूरी बॉडी के अंदर बहुत सारे एप्पल हैं। इस बॉडी के अंदर एक फोन भी रखा हुआ था। क्लोई, लूसीफर और एला जब उस फोन के अंदर चलती हुई वीडियो देखते हैं तो वो देखते हैं कि जिसका मर्डर हुआ है उसने एक पॉर्न वीडियो बना रखा था एक लड़की के साथ में, जिसे उसने सोशल मीडिया पे अपलोड किया है। जिसका मर्डर हुआ था उस लड़के की ड्रेस देख के ये लोग समझ जाते हैं कि ये चीज किसी स्कूल से रिलेटेड है और इसी कारण वीडियो वाली लड़की की डिटेल पता लगाने पे पता चलता है कि इस लड़के का नाम एडम है और ये जो लड़की साथ में है वो इसकी गर्लफ्रेंड है। ब्रेकअप होने के बाद में एडम ने ये पॉर्न वीडियो सोशल मीडिया पे अपलोड कर दिया। इसी के कारण इसकी गर्लफ्रेंड को जॉब से निकाल दिया गया और इस लड़की ने सुसाइड भी कर लिया। अब यहाँ क्लोई और लूसीफर को ये समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर इसे मारा किसने होगा, शायद उसने जिसने ये वीडियोस अपलोड करने से पहले देखे होंगे। यहाँ हम देखते हैं कि मेज और लिंडा आपस में टाइम स्पेंड कर रहे थे। मेज खुद को इंसानों के जैसे नॉर्मल कर रही थी, इसी कारण वो लिंडा की हेल्प लेती है। और अब मेज लिंडा को कहती है कि मुझे लूसीफर से एक औरत को दूर करना है और शायद मुझे पता है कि अब मुझे क्या करना है। यहाँ पे डैन और क्लोई अभी भी उसी ट्रिप के बारे में बात कर रहे थे जिस ट्रिप पे वो ट्रिक्सी को लेके जाने वाले थे, लेकिन वो सोचते हैं कि हमें ऐसा झूठ मूठ का दिखावा नहीं करना चाहिए। यहाँ लूसीफर जब लक्स में पहुंचता है तो वो देखता है कि उसकी मॉम स्टेज पे चढ़ के डांस कर रही थी और लूसीफर ये चीज देख के अपनी मॉम को वहाँ से दूर ले जाता है और फिर से कहता है कि आप ये ऊटपटांग चीजें करना न जाने कब बंद करेंगी। यहाँ क्लोई को लगता है कि शायद सब कुछ वोबल के ऑफिस से ही स्टार्ट हुआ है, तो एक बार फिर से वहाँ जाके पूछताछ करनी चाहिए। वो जब लाइला से कहती है कि आखिर ये सारे वीडियोस अपलोड कैसे होते हैं, तो लाइला कहती है कि इस साइट पे कोई भी वीडियोस अपलोड कर सकता है, लेकिन अगर किसी का भी कंटेंट कुछ हार्मफुल या फिर कुछ डिफरेंट हुआ तो उसे पहले कंटेंट मॉडरेटर देखते हैं। अगर वो वीडियो सही नहीं हुआ तो उसे हटा दिया जाता है। और हम वहाँ देखते हैं कि लूसीफर पहले से ही इस जगह पे पहुँच चुका था, जो कि क्लोई को बताता है कि यहाँ पे तो हर एक इंसान काफी परेशान है क्योंकि इन लोगों को रोज बुरी बुरी वीडियोस देखनी पड़ती है। सीन शिफ्ट होता है एमेनेडील पे, जो कि काफी परेशान था और अपने ऑफिस के अंदर बैठ के ड्रिंक कर रहा था क्योंकि उसे पता था कि अब उसके पास में बिल्कुल भी पावर्स नहीं रही है। वहीं पे मेज पहुंच जाती है और एमेनेडील को बताती है कि तुम्हें लूसीफर की हेल्प करनी पड़ेगी, एक लड़की लूसीफर के घर पे आके रह रही है। मेज वहाँ पे एमेनेडील का टूटा हुआ पंख देखने ही वाली थी कि तभी एमेनेडील मेज को कहता है कि मैं बिल्कुल लूसीफर की हेल्प करूंगा। यहाँ पे क्लोई और लूसीफर सोचते हैं कि हम लोग अभी भी किसी गलत तरीके से सोच रहे हैं। और उसके बाद में क्लोई वहाँ पे काम कर रहे एक आदमी से पूछती है कि यहाँ पे सबसे पुराना आदमी कौन है, तो वो एम्प्लॉय बताता है कि यहाँ पे शायद सबसे पुराना तो मैं ही हूँ, मुझे पूरे पूरे दो महीने हो चुके हैं, या फिर मुझसे पहले लाइला, क्योंकि लाइला बॉस बनने से पहले एक कंटेंट मॉडरेटर ही थी। अब क्लोई और लूसीफर को समझ में आ चुका था कि लाइला ही ये सारे मर्डर कर रही है, यानी कि उसे ही लोगों को पनिशमेंट देना था कि आखिर लोग ये बुरा काम क्यों कर रहे हैं। जब क्लोई और लूसीफर लाइला के कैबिन में जाते हैं उसे पकड़ने के लिए, तो वो लोग देखते हैं कि लाइला तो यहाँ पे है ही नहीं, यानी कि मर्डरर वहाँ से भाग चुकी थी। एमेनेडील यहाँ पे लक्स पहुँचता है और वहीं पे शार्लेट भी एमेनेडील के सामने आ जाती है। वो एमेनेडील से पूछती है कि क्या तुम मेरी हेल्प कर सकते हो क्योंकि मेरी मेरे बच्चों के साथ में नहीं बन रही है। तो एमेनेडील बोलता है कि आपको कुछ दिन चले जाना चाहिए। और वहाँ पे शार्लेट बोलने लगती है कि क्या तुम एक अच्छे बेटे हो, अगर अच्छे बेटे हो तो तुमने अपनी मॉम को हेल क्यों भेजा। और ये सारी बातें सुन के एमेनेडील समझ जाता है कि उसके सामने खड़ी लड़की उसकी मॉम है। और फिर शार्लेट कहती है कि यहाँ पे लूसीफर इंसानों की मदद करने में बिजी है और तुम अपने डैड की चमचागिरी करने में बिजी हो, मुझे तुम लोगों ने हेल भेज दिया, मैं अकेली पड़ गई। इतनी सारी बातें कह के एमेनेडील को शार्लेट ने बिल्कुल इमोशनल कर दिया था। यहाँ पे पुलिस स्टेशन के अंदर लूसीफर और क्लोई को स्क्रीन पे दिखता है वोबल का एक मैसेज जो कि दिखा रहा था कि लाइला एक घंटे के अंदर लाइव आने वाली है। और अब इन लोगों को पता चलता है कि लाइला सुसाइड करने वाली है। लाइव वीडियो देखने पे इन लोगों को पता चलता है कि लाइला के पीछे किसी ने गन रख रखी है, यानी कि लाइला भी मर्डरर नहीं है बल्कि उसे मर्डर करवाए जा रहे हैं। और लोकेशन ट्रेस करने पे इन्हें पता चलता है कि लाइला अभी भी वोबल के अंदर ही है। यहाँ लूसीफर और क्लोई वोबल के उस सेक्टर में पहुंचते हैं जहाँ पे सारा डेटा स्टोर हो रखा था और ये लोग लाइला की आवाज सुनते हैं जहाँ पे लाइला कन्फेस कर रही थी कि मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है इस ऐप को बना के और अब मैं अपनी गलती सुधारना चाहती हूँ। और उसके बाद में लाइला एक आदमी को कहती है कि प्लीज मुझसे ये मत करवाओ। ये आदमी और कोई नहीं बल्कि शुरुआत में जो हमने एचआर मैनेजर देखा था रे, ये वही आदमी है। लूसीफर कहता है क्लोई को कि तुम शूट क्यों नहीं कर रही हो। क्लोई कहती है कि यहाँ से निशाना बहुत दूर है। और इसी बात का मौका देख के लूसीफर कहता है कि मैं इससे पूछना चाहता हूँ कि आखिर ये मर्डर कर क्यों रहा है। और इसी कारण लूसीफर रे के पास में पहुंच जाता है और वो रे से पूछता है कि आखिर तुम्हें पनिशमेंट देने में मजा क्या आता है। तो रे कहता है कि ये सारे लोग बहुत बुरे हैं और इन्हें और कोई सजा नहीं देता, इसी कारण ये काम मैं कर रहा हूँ। तो लूसीफर कहता है कि ये काम तुम्हारा नहीं है।
रे ये बातें बिल्कुल भी नहीं समझता है और वो अपने हाथ से लाइटर गिराने ही वाला था कि तभी वहाँ पे क्लोई फायर अलार्म चला देती है, जिस कारण आइस लिक्विड आके इन सभी लोगों पे गिर जाता है और लाइला की जान भी बच जाती है। यहाँ पे क्लोई और डैन आपस में बात करते हैं, जहाँ ये दोनों आपस में यही डिसाइड करते हैं कि अब हम दोनों को ट्रिक्सी को बिल्कुल झूठ नहीं बोलना चाहिए और हम दोनों को डाइवोर्स ले लेना चाहिए। यहाँ लूसीफर जब अपने घर पे आता है तो वो एमेनेडील को देखता है और डर जाता है कि शायद एमेनेडील मॉम को देख के वापस हेल ले गया हो। तो वहाँ शार्लेट आती है और बोलती है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है, एमेनेडील मुझे हेल नहीं लेके गया है। तो लूसीफर एमेनेडील को कहता है कि तुम आखिर चाहते तो यही थे ना, तुम तो हमेशा से यही चाहते थे कि मॉम को वापस हेल ले जाओ। तो लूसीफर की मॉम कहती है कि माँ के आगे बच्चों का दिल तो पिघल ही जाता है और आखिर मैं बहुत खुश हूँ तुम दोनों को एक साथ में देख के। तो लूसीफर कहता है कि मैंने गॉड के साथ में डील की है जो कि मैं कभी भी नहीं तोड़ सकता, आपको पनिशमेंट तो मिलेगी ही। और इसके बाद में लूसीफर अपनी मॉम को पनिशमेंट सुनाता है। वो कहता है कि आपको अब इस अर्थ पे ही रुकना पड़ेगा और वो भी उन इंसानों के बीच में जिन इंसानों से आप काफी ज्यादा नफरत करती हैं। तो लूसीफर की मॉम कहती है कि ये शार्लेट की बॉडी है जिसका हस्बैंड और बच्चे भी हैं। तो लूसीफर कहता है कि जी हाँ, आपको अब इसी बॉडी के अंदर रहना है अगर आपको अपने बेटों के साथ में रहना है तो। आखिर में शार्लेट कहती है कि मुझे ये चीज मंजूर है। शार्लेट जब रास्ते से अपने घर जा रही थी तो वहाँ पे एक किडनैपर शार्लेट को पकड़ लेता है और उससे पैसे मांगने लगता है। वो शार्लेट के साथ में काफी ज्यादा जबरदस्ती करने लगता है। शार्लेट उसे रोकने की कोशिश भी करती है, लेकिन एक टाइम के बाद में शार्लेट उसे धक्का देती है, लेकिन वो धक्का इतना ज्यादा पावरफुल था कि वो आदमी दीवार से भिड़ के मर ही जाता है। और शार्लेट को पता चलता है कि शार्लेट काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है और इसके बाद में फिर से शार्लेट एक सरकास्म वाले स्माइल देके वहां से आगे निकल जाती है। ओवरऑल शार्लेट का जो मकसद था, यानी कि लूसीफर की मॉम का जो मकसद था अर्थ पे रुकने का, वो पूरा हो चुका था। बाय हुक और बाय क्रुक उसने लूसीफर और एमेनेडील को मना ही लिया था ताकि वो इसी अर्थ पे रुक सके। और इसी के साथ गाइज ये एपिसोड यहीं पे खत्म होता है। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी से जल्द ही नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक के लिए टाटा।